नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अड्डा टू फोर सेवन में। दोस्तों रिसेंटली आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के आसपास के इलाके में जो अर्थक्वेक आया था उसके झटके दिल्ली तक महसूस किए गए हैं और स्पेसिफिकली जो एनसीआर जोन है या राजस्थान का जो ईस्टर्न पार्ट है उसमें इस तरह के झटके हमें देखने को मिले हैं। इवन अगर हम बात करते हैं तो एनसीआर जोन में लगातार इसी तरीके के झटके हमें महसूस किए जा रहे हैं। कल भी 2.5 मैग्नीट्यूड का एक झटका महसूस हुआ था एनसीआर रीजन के अंदर। लेकिन एक सवाल यह है कि एनसीआर रीजन में इतने झटके क्यों महसूस किए जा रहे हैं? इवन अगर हम बात करते हैं तो जब टर्की में भूकंप आया था तो भी कुछ चर्चाएं चली थी कि भारत में भी कुछ ऐसे जोन हैं जो टर्की जैसी तबाही मचा सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आप कुछ दिनों से इस बारे में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में पढ़ रहे होंगे कि strong earthquake tremors felt in NCR, और साथ ही साथ जो 6.6 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक अफगानिस्तान में आया था उसकी वजह से 10 लोगों की डेथ हुई थी। और ये बात हमने भी महसूस करी थी कि आपने भी महसूस करी होगी कि जो झटके थे वो महसूस किए गए थे, एहसास हमें हुआ था कुछ सेकंड के लिए, स्पेसिफिकली जो नॉर्दर्न इंडिया के पार्ट है उसकी हम बात करें तो। तो दोस्तों सवाल ये है कि क्यों झटके क्यों आ रहे हैं, स्पेसिफिकली इस एरिया में क्यों झटके महसूस किए जा रहे हैं, लगातार क्यों किए जा रहे हैं और ये जोन कितना खतरनाक है। साथ ही साथ क्या ये बड़ी तबाही के संकेत हैं, या आप ये भी मान सकते हैं कि लगातार अगर भूकंप के झटके महसूस किए जा रहे हैं तो क्या ये खतरनाक हो सकता है। सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। दोस्तों देश की कैपिटल है दिल्ली और दिल्ली के अंदर मंगलवार को भूकंप के तेज झटकों से लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानियां हुई। रीज़न था कि अफगानिस्तान में 6.6 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया था और इसका जो असर है वो दरअसल दिल्ली, नोएडा, गुरुग्राम तक दिखाई देगा। कुछ सेकंड के लिए धरती जो है वो तेज से हिली। इवन अगर आप राजस्थान के कुछ पार्ट की बात करें या हरियाणा के, पंजाब के कुछ ईस्टर्न पार्ट की बात करें तो भी आपको ऐसे झटके महसूस ज़रूर हुए होंगे। कई सेकंड तक हमें ऐसा काम इसका जो असर है वो देखने को मिला। यह अब तक का सबसे भयानक भूकंप था। आ, आप ये मान सकते हैं कि कई लोग बहुत ज़्यादा परेशान भी हुए थे, बहुत से लोग जो है बिल्डिंगों से बाहर आकर खड़े हो गए थे। और अफगानिस्तान का जो हिंदू कुश एरिया है उसमें 6.6 मैग्नीट्यूड का जो अर्थक्वेक था वो आया था, जिसका असर डायरेक्टली इंडिया पे हुआ। वहाँ पर 10 लोगों की डेथ हुई और वहाँ पर आप ये मान सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा भीषण अर्थक्वेक माना गया। लेकिन दोस्तों ये जो बेसिकली रीज़न है जो आप इस मैप में देख पा रहे हैं, इस रीजन में ज़्यादा झटके महसूस किए गए थे। और जब भी हम अर्थक्वेक की बात करते हैं तो दिल्ली की चर्चा हमेशा होती है कि दिल्ली का जो नेशनल कैपिटल रीजन है वो भी आ, कोई सेफ जोन नहीं है अर्थक्वेक को लेकर, तो इसको समझना ज़रूरी है।
और साथ ही दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि एग्जैक्टली अर्थक्वेक होता क्या है। सिंपल डेफिनेशन की बात करें तो, तो दोस्तों देखिए, भूकंप जो होता है अर्थक्वेक, ये पृथ्वी के अंदर जो टेक्टोनिक प्लेट है उनकी स्पीड के कारण होता है। ये जो प्लेट है ये आपस में टकराते हैं और टकराने के बाद में इनमें कंपन होता है और इस कंपन को ऊपरी सतह पर देखा जा सकता है, महसूस किया जा सकता है और इसी को अर्थक्वेक कहा जाता है। ये अलग-अलग तरीके से हो सकता है, जैसा कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं। ये जो प्लेट्स होती हैं ये पृथ्वी के सबसे ऊपरी जो सरफेस होता है जिसे हम क्रस्ट बोलते हैं उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा गहरी होती है। और भूकंप तब होता है जब पृथ्वी की सतह के दो ब्लॉक एक दूसरे के विपरीत चलें। इस इमेज में आप देख पा रहे हैं, चाहे वह डाइवर्जेंट प्लेट में चले, कन्वर्जेंट प्लेट में चले या फिर ट्रांसफॉर्म प्लेट में चले, डायरेक्शन आप देख पा रहे हैं, किसी भी डायरेक्शन में चले तो हमें अर्थक्वेक का जो एहसास है वो होगा और ये कितना भी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। और वैसे हम बात करें तो भूकंप जो है वो जनरेट होते हैं फोकस से। फोकस आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये फोकस है जो सेंट्रल, जो अर्थ का जो सरफेस है उसके नीचे हमें देखने को मिलता है, जहाँ के एक सेंटर से, एक सेंटर से जो कंपन है वो क्रिएट होते हैं। तो फोकस की वजह से अर्थक्वेक जनरेट होते हैं। ये फोकस पृथ्वी की जो अंदर की सरफेस है उसमें स्थित होता है। फोकस से जमीन के सबसे नज़दीक का जो स्थान होता है उसे हाइपोसेंटर कहा जाता है और हाइपोसेंटर से सीधे डायरेक्शन में हमें एपिसेंटर देखने को मिलता है। और देखा जाए तो इसी के बाद घर्षण होता है, घर्षण की वजह से जो प्लेट्स हैं वो आपस में कंपन करने लगती है और एक दरार हमें देखने को मिलती है पृथ्वी की ऊपरी सतह के ऊपर। जब फोकस पर फोर्स लगाया जाता है तो भूकंपीय तरंगे जो होती हैं उस बिंदु से सभी दिशाओं में बाहर की ओर विकीर्ण होती है। आप ये मान सकते हैं कि जो रेडिएट होती है, जो वेव्स हैं, वही कहीं ना कहीं एक डेंजर कारण बनती है, एक रीज़न बनती है किसका, अर्थक्वेक का, भूकंप का। और अगर हम इंडिया के पर्सपेक्टिव से बात करें तो सबसे बड़ी जो जानकारी है वो हमारे लिए ये भी हो सकती है कि भारत में ऐसे कौन-कौन से एरियाज हैं जिन पर ज़्यादा खतरा है। तो हिमालय या उसका जो नॉर्दर्न एरिया है उसकी सबसे नई प्लेटें हमें देखने को मिलती है और भारतीय प्लेट जो है वो नेपाली जो प्लेट है उसकी ओर चली गई है, जिससे हिमालय का निर्माण हुआ था बहुत सालों पहले। हिमालय उत्तर भारत से जो पूर्वोत्तर भारत है उसके बीच में स्थित है और साथ ही साथ भारत के इन इलाकों में अक्सर जो भूकंप के झटके हैं वो महसूस किए जाते हैं। और भारत और नेपाल का जो हिमालयन वाला एरिया है वो दो विशाल टेक्टोनिक प्लेट की जो बॉर्डर है उसके ऊपर स्थित है। तो हमें आप ये मान सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट एरिया में ज़्यादातर जो अर्थक्वेक के झटके हैं वो देखने को मिलते हैं। दोनों प्लेट आपस में टकराने से दोनों देशों में भूकंप का खतरा रहता है। जो काठमांडू में भूकंप आया था उसके झटके इंडिया में भी महसूस किए गए थे, स्पेसिफिकली जो नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं इनके अंदर। और भारत सरकार की यदि हम बात करें तो एक डेटा के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, एक डेटा के अनुसार देश का लगभग 59% जो पार्ट है, स्पेशली जो लैंड एरिया है, वहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ हैं अधिक अर्थक्वेक आने की। ये अलग-अलग तीव्रता के माप के आप आधार पर देख सकते हैं, मतलब कई जगह मैग्नीट्यूड ज़्यादा हो सकता है, कई जगह मैग्नीट्यूड कम भी हो सकता है। और आप इस मैप में समझ सकते हैं और भी अच्छे तरीके से। बेसिकली दोस्तों इसको हम अगर डिटेल में समझे तो जो सेस्मिक जोन मैप है उसके अनुसार चार सेस्मिक जोन में जो अर्थक्वेक है इंडिया को लेकर वो बांटा गया है, मतलब चार जोन के अंदर अर्थक्वेक को बांटा गया है, जिसमें से भूकंप के लिहाज से यदि हम बात करते हैं तो दो जोनों का नाम हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, एक तो जोन सेकंड और जोन फाइव। जोन फाइव एक ऐसा जोन है जो काफ़ी ज़्यादा, जिसमें हमें अर्थक्वेक के झटके महसूस होते हैं, जो कहीं ना कहीं डेंजर है, मतलब जो डेंजरियस जोन आप जिसे बोलते हैं वो जोन फाइव है, ये सक्रिय क्षेत्र माना जाता है। और जोन सेकंड जो है वो भूकंप के लिए, आप ये मान सकते हैं कि जोन सेकंड, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, कई बार पूछा गया है। तो जोन सेकंड जो है वो जहाँ पर एक ऐसा एरिया है जहाँ पर भूकंप के झटके कम महसूस किए जाते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जोन के हिसाब से, ये जो आप आसमानी रंग में देख रहे हैं ये जोन फर्स्ट है जहाँ पर कम पॉसिबिलिटीज़ हैं भूकंप आने की। लेकिन जो रेड कलर का एरिया आप देख पा रहे हैं, ये रेड कलर का जो एरिया है ये जोन फाइव का एरिया है। जोन फोर का ये एरिया है जिसमें हमें काफ़ी ज़्यादा भूकंप के जो झटके हैं वो देखने को मिल सकते हैं। और उसके साथ साथ जोन फाइव का जो एरिया है वो बिल्कुल ऐसे जगह पर स्थित है जहां पर टेक्टोनिक प्लेट की जो मात्रा है वो ज़्यादा है। बड़ी बड़ी टेक्टोनिक प्लेट हमें अर्थ के सरफेस के नीचे देखने को मिलती है, जिनमें कंपन होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती है। और जोन सेकंड में 40% पार्ट ऐसा है जहां पर बहुत कम चांसेस है कि कभी भूकंप आएंगे। और जोन फाइव में 11% जो पार्ट है वो ऐसे हैं जो मोस्ट एक्टिव हैं अर्थक्वेक के हिसाब से। और साथ ही अगर हम बात करते हैं तो दिल्ली एनसीआर जो रीजन है वो दरअसल जोन फोर का पार्ट है, और जोन फोर का पार्ट होने की वजह से यहाँ पर जो पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं, मतलब पॉसिबिलिटीज़ का मतलब जो अर्थक्वेक के झटके हैं वो ज़्यादा महसूस किए जाते हैं, क्योंकि आठ राज्य और शायद एक जो यूटी है, जो यूनियन टेरिटरी पार्ट है, वो जोन फाइव में स्थित है और उनमें ही सबसे ज़्यादा तीव्रता वाले जो भूकंप है इनका खतरा बना है। दिल्ली दिल्ली एनसीआर जो रीजन है वो जोन फोर में आता है, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और एक सवाल हमारे सामने ये भी है कि क्या बार बार ये जो झटके महसूस किए जा रहे हैं ये खतरा बन सकते हैं? तो देखिए दोस्तों, भूकंप के लिहाज से वैसे भी दिल्ली एनसीआर जो जोन है वो जोन फोर में आता है। यहाँ भूकंप का खतरा 18 परसेंट है, मतलब 18 परसेंट यहाँ भूकंप आने का खतरा है। यही वजह है कि यहाँ बार बार भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं, कुछ मैग्नीट्यूड के भूकंप आते भी हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ आने वाला भूकंप कितना खतरनाक होगा इसका सटीक अंदाज़ा लगाना बेहद मुश्किल काम है। हर बार अलग अलग तीव्रता के भूकंप के जो झटके हैं वो महसूस किए जाते हैं। अगर रिएक्टर पैमाने पर सात तीव्रता का भूकंप आता है तो यहाँ विनाशकारी स्थिति पैदा हो सकती है। तो आप समझ पा रहे हैं, अगर सेवन मैग्नीट्यूड या उससे ऊपर का कोई अर्थक्वेक महसूस किया जाता है इस रीजन में, तो आप ये मान सकते हैं कि जो स्थितियां हैं वो बहुत ज़्यादा डगमगा सकती है, बहुत ज़्यादा जो विनाशकारी प्रभाव है वो हमें देखने को मिलेगा। लेकिन ऐसा कब होगा ये अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता है। हाँ, लेकिन ये जन, बताना ज़रूरी था कि यहाँ पर क्यों झटके ज़्यादा महसूस किए जाते हैं। तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं, अगर आपने अड्डा टू फोर सेवन एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें। काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्स अवेलेबल हैं। प्रीलिम्स के लिए आप टारगेट ट्वेंटी एथ में को ज्वाइन कर सकते हैं और फाउंडेशन के लिए आप 2024-2025 की अगर तैयारी कर रहे हैं तो classroom live foundation batch join कर सकते हैं। फीस को लेकर बिल्कुल भी नहीं घबराना है। कूपन कोड में वाई फाइव सेवन टू लगाना है। जैसे ही आप वाई फाइव सेवन टू लगाएंगे, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं प्राइस बहुत ज़्यादा कम हो रही है। सोलह हज़ार की प्राइस में आपको जो कोर्स मिल रहा था वो सिर्फ आपको तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपये के आसपास में मिल सकता है। कुल मिला के अगर आप वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो लगाते हैं तो आपको सेवेंटी एट परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ मैं आपके लिए वीडियोज़ लाता रहूँगा। धन्यवाद।